कॉमेडी सर्किस में आपका फिर से एक बार स्वागत है क्या आपको पता है एक सक्सेस्फुल मर्द कौन है? वही जो अपनी वाइफ के खर्चों से जादा कमाए और क्या आपको पता है एक सक्सेस्फुल औरत कौन है? वही जो ऐसा कमाव पती ढूण ले मुझे पता है कि कुछ मर्दों को आज शायद मेरी बाते पसंद नहीं आएंगी पर थोड़ा बैरक करना पड़ेगा क्योंकि आज है हमारा विमिन स्पेशल एपिसोड तो जो औरते अब तक परदे के पीछे से हमारा शो देखती थी जो औरते छिप छिप कर हसी थी जो औरते दिल ही दिल में जॉइ करती थी लेकिन कहने से शर्माती थी अब सीना अतान के मेरा मतलब है कि खुल के देख सकती है क्योंकि आज होगी साफ सुत्री वेजेटेरियन सिंगल मीनिंग कॉमेडी सिर्फ और सिर्फ औरतो की पॉइंट अव्यू से औरतो और अज है हमारी कम बैक जोडियों का सेकेंड और आखरी राउंड आज के परफोर्मश के और पिछले हफ्टे के मार्क को जोड कर आज हमें पदा चल जाएगा कि कौन सी दो जोडिया हैं जो आज हमें छोड कर चली जाएंगी और अब बारी है हमारे प्यारे जजिस की, तो औरतों के पुजारी सतीशा, औरतों की धरावनी मेरा मतलब है के बुलंद आवाज अर्चनापुरंच से, और वो जिन पर औरते मरती हैं, शेखर समन, और आज इस शो में हमारे साथ है एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट, एक ऐसी ह जिन्होंने बेटी, बेहन, पत्नी, सास, मा जैसी औरतों के कई रूप, on-screen and off-screen बखुबी निभाई, जी हाँ, हम बात कर रहे हैं, the most charming and a brilliant actress, still young at heart, ladies and gentlemen, please welcome the fantastic, परीदा चला, नानी, आप या क्या करी है? मैंने सुना कि ये वुमिन स्पेशल हो रहा है, तो मैं पीछे कैसे रहती, मुझे तो आना ही था, बिल्कुर, लेकिन ये आपके हाथ में क्या है? ये एक मीटर है, जो मैं अपने साथ लाई हूँ, क्यूंकि आपके शो में तरह तरह का मजाग होता है, आज औरतों का मामला है, तो मुझे जब लगेगा कि ये मजाग ऐसा है, जो हर औरत खुश हो कर सुनेगी, तो ये मीटर ग्रीन पर रहेगा, और जब मुझे ऐसा लगे के बिल्कुल भी, No, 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 Too yे रडी पर चला जायेगा, समझ गैगा हूँ? बिल्कुल, A big round of applause for Faridhah Jelaal! तो पर चुन को कि छूड बेकर औरनेक अरटों मसीहां ने वाले ayau athletes आरहे है, औरत को मसिहा ऐसा दूरे ऑडेत उन माहतेड केृ आने वाले. ओर दोनल्ग है ऐस्ञाम आलेकुम आलेकुम। अलेकुम नमस्ते। सच्राइकलर के ओना हम आपने मेहमान को खुशामदित कहते हैं। फरीदेजी को मैं बसक्ता ने कि फिल्म हाँ। मेरे बच्पन नी आया थी में अत्ता बड़ा पैदा हुआ था तो ओरत सची बताओ औरत हर रूप में टेंशन मीटर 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 हाँ नी ये रेडी है वैसे अब शुरू हो जाईए लो भाई औरत के पाउं की निचे जन्नत है हाई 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 अप्सलुटली तक सच्चा प्यार करूंगा तो ये मसला है आज तुम तो बजगे और और तो बे बोलना है और आज आपकुछ पुरा बोलनी सकते क्योंकि तुम लड़की हो बिलकुल तो अब जाके बैठ जाएए ये खबर कहां से आईए जाए जाकर बैठ जाएए बारी है हमारी ओपनिंग जोडी की जिन्हें समझने के लिए आपको पांचवी पास से तेज होने की कोई जरूरत नहीं देखे कैसे इस रियालिटी शो का हुआ बंटाधार जब पड़ी इस औरत की मार जो पांचवी फेल से भी गई गुजरी हैं खेलने आ रही हैं कंटेस्टेंट शायांतनी विद एसार के यानि शा रुकुल्दीप इन क्या आप पांचवी फेल से गई गुजरे हैं वेलकम रह दोस्तों स्वागत है आपका हमारे शो में हमारी पाच साला में आए शुरू करते हैं क्या आप पांच भी फेल से बुद्धू हैं प्लीज गिवर बिग हैं अमारे साथ आ रही हैं कमला जी इंदोर से खेलने के लिए इन्हें आप कम्मो कहके भी बला सकते हैं प्लीज जोरतार तालियां कमला जी के लिए कमला जी, वेलकम टू क्या आप पाच भी फेल से बुद्धू हैं तांक यू कैसा मैसूश कर रही हैं मैं क्या भी मारी सूट के आई हूँ मेरा मतलब अपने बारे में कुछ बताएए आप हमारे जो में आई अपने बारे में कुछ बताएए मैं एक समाज से भी का हूँ ओ देखिए कम्मो जी एक समाज से भी का है ये महिला शजक्ति करण की अद्देख्ष हैं महिला कल्यान विवाग की संयोजक हैं और महिला हिंसा रोको अभियान की संचाली का भी है मतलब, कम्मो जी, आप जो इंप महिलाओं की हैं, पुरुषों की कुछ भी नहीं है हूना, पुरुष खुटाइ केंजरी की संचाली का भी हूं देखिये कुटाइ से पहले, मैं खेल सुरू कर देता हूं कम्मो जी, खेल के नियम तो आपको पताई हैं मैं आपसे सवाल पूछ और आपको जबाब देने होंगे आप यहां से जीच सकती हैं पांच करोड रुपे एक मिनिट जो बच्ची तुम्हारी साहथे के लिए वो बच्ची का है ओके मैं बता देता हूं यह बैठे हैं बच्चे आपकी साहिता के लिए यह शाहरा नहीं सकते और भो ना लाए खंगटा चाफ है ठीक है पिर वहाँ वैठी उस बच्ची को यह बुलाओ ओके बच्ची यह रेड़ी तो ठीक है कमो जी की साहिता के लिए शृती है तो यार तो मैं आपसे सवाल पुछता हूं लेकिन अगर आपने यहां से पांच क्रोड रुपे नहीं जीते तो आपको उस कैमरे में सामने देख के बोलना पड़ेगा कि मैं पांच भी पहल से पुद्दू कमो जी देखिए मैं आपसे डारेक्ट सवाल पुछता हूं किल सुरु करता हूं लेकिन आपको अपका सब्जेक्ट चुनना पड़ेगा मेरा सब्जिक्ट है पांच भी का इतिहास तो नहीं है पहला सवाल कमो जी के लिए ये रहा दस अजार रुपे का चंगेश खां के बाप का नाम क्या था? मार क्यों रही है आप? मार क्यों रही है? ये चटी के इतियास का है मैं ज़री मुझे मैं ज़री देखिए कमो जी मुझे खुद नहीं मालूम था मैं आपसे दूसरा सवाल पूछता हूँ ये रहा आपका सवाल दस अजार रुपे के लिए चंगेश खां की मा का नाम क्या था? लगता है कहां मैं बता ही ये साथ वी के इतियास का था? देखिए आप ज़री मुझे खुद नहीं मालूम दूसरा सवाल पुछता हूँ चंगेश खां चंगेश का जनम कब और कहा हूँ था? बताओ अगर चंगेश खां का पिता च्चती में आया उसकी मा सातवी में आया अब चंगेश का पाच्वी में कहां से पैदा हूगे? पूछेज कहां से पूछेए पूछेज कहां से पूछेए नेभी जी, मैं आपके चरन चुछता हूँ, आपको पांच करोड़ों पे दूँगा और मैं उस सामने वाले कैमरे में कहता हूँ कि बारत में महिलाओं का अजीब खेल है और मैं ये किंकान वाज भी पास नहीं, वाज भी फेल है तेंक यू तो फरीदा जी, आपके मीटर के हिसाब से इनकी परफॉर्मेंस कौन से रंग पर आकर उखेगी वैसे ये मीटर मैंने उनके लिए रखा था अपने हाथ में के ये जो हमारे जन्टलमें जितने है वो इस पार या उस पार होंगे लेकिन यहाँ तो महिला कुछ है ना और इंज तक चली गई थी, बट वेरी वेरी गुट शुरूआत बहुत अच्छी थी जो शारुक का जो एक वो टेक ऑफ बहुत अच्छा किया आपने लेकिन सिरुफ कॉंसे पर ही यूमर नहीं आ सकता आपने लिए बेंचमार बना रखा है आप लोग ने इतना बहुत किया था लास टाइम उसके मुकाबले मुझे जरा सा वीक लगा और शाहनतनी आप जादा ही फोर्म हो गई थी और मुझे ऐसा लग रहा था कि आप पुराने बदले ले रही हैं इससे I'll give you nine. Thank you, sir. Thank you. Thank you, Kuldeep. Thank you, Shayanthini. के लिए हमारे सताय हुए एक मर्द अपनी शानपटी के साथ लाते हैं. आईए, शाने शकील. के लिए कंदे से कंदे मिला के चलते हैं. मार्किड में जड़ा कंद लग जाए, शुरू हो जाते हैं. अपना जी को कहा गया था औरतों की पपी दा. बपी दा. बोट बड़े कलाकार है, माशालास. उनको का आप बपी दा. मैंने सोचा कर बपी दा और अपना जी को लेके मनाओ. अब इनका इश्क चल गया. फिल्म शुरू हो गई, समझ लो. इश्क चल गया. गाना शुरू हुआ. आओ, सीने से लगे के मर जाएं. कोरियोग्राफर परेशान हो गया. सीना कहा लगा, बीच में पेट आ रहा है. तो गाना चेंज कर दो, गाना चेंज हो गया. चल पहागरात का सीने, बबीदा दाखिल हुए. गुंगर उठा, जैसे ही बैठे, चद बैड़ गए. दोनों ड्राइंग रूम में. अब फिल्म बन गई है, अब वो पर्दा नहीं मिला, जिस पर रिलिस किया जाए. आ रही है हमारी अगली जोडी, जिससे सब डरते हैं, उस पठान को पहुचा रही है शमशान, एक औरत, जिसकी कीरती है महान. प्लीज वल्कुम वो औरत, आकाश दिपिका और परवेश पठान. प्लीज विए. बत्तमीज चलें यहां यहां से तो क्यों मेरे पीचे पड़ा है मजबूरी है हम को हर ओरत जाते वे अच्छा लगता हाते वे नहीं तुम चाहते क्या हो अभी सब के सामने क्या चावे कभी अखेले में आओ गफशप मारेगा तुम्हारे घर में मा पहन नहीं है नहीं पिशावर गया हुआ गर खाली है चले तुम्हें शरम नहीं आती शरम आती है बारा बज़े आती सवा बारा बज़े चली जाती मैं जा जाती है तुम वहां क्यों आते हो तुम बॉह मा जाओ, जहाँ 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 पहले से आवे ले बलोवे अभी बताओं सबको, मर्द कैसे होते हैं? मर्द नेचरल ब्यूटी, सोला रुपे के रेजर लेओ, पहला करता चांद, दूसरा चू, चाचाचाचाचाँ रुको, अभी मैं अपने भाईया को बुलाओंगी बुलाओ बाई को बुलाओ वही तो चाता है बस अभी है कि हम तेरा बाई से तरा हाथ मांगेगा तुम औरतों को अपने पैरों की जूती समझते हो औरत, एक खुपसूरत किताब है पढ़ के रदी कौन करता है शरम, औरत का गहना है था भी तुमने ये बत्तमीजी वाला लिबास पहना है देखो, औरत, रात का सनाटा है मर्द उसी सनाटे में बोखने वाला कुता है औरत, चटान है मर्द पठाने तेरे सामने श्टुबिट, इडिएट, रास्कल तु पठान नहीं, तु शैतान है क्यों? अच वूमन्स डे है, वूमन्स डे अल्ला माफ करें, अम गर से निकला तो संडे था शटाब आज औरतों का दिन है अचा ऐसा बात करो, औरत का दिन है, तो हम तो ऐसी मजा कर रहा था लंबर लेने के वास्ते, तुम तो हमारा बेन है, बाजी है, सिस्टर है आप हमारा बेन है बेन है पैर्चू इधर ठीक है पर्थाइड़ जी, जी लगी आपको यह परफॉमंस्ट यह थोडी सी, और इंसे भी थोडी जारीती लेकिन फिर थोडी हो गई पतान सहाब ते लाज जवाप थे आपका यापका अपका बोदी लाइज लाइज एवरिफिंग और यू आकाश दे सम सब्षाइस सुप्राइस वह रहाई था इस चातैक यू रहा और यू रधा थे परवेस इस थी बाद की दो इंट वाप दो इसलिए अपको 9 थोई ए जा आए पेदे, इसलिए भी आपको 9, ौई नभी आए, अथ न्याए किया टोणो मिलके आप लोगों ने इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिया, इतना अच्छा, शायद कोई अरसाइक गुजर गया है जहां आपने ये नमबर नहीं देखा, I'd like to give you this. Oh, I love you, sexy. Thank you. It's time now for our next jodi. और चाहे तो क्या कुछ नहीं कर सकती? इशारों पर देश चला सकती हैं. तो ला रहे हैं ऐसी ही एक लेडी, स्वदेशी माता विद विदेशी टाच. सुचेता सोनिया जो दे रही है दूसरे देश के भाईजान सली मुशर्रफ को टकर. Check this one out. तो नहीं कर सकती हैं. आप तो हमारे कुछ वकीलों और कुछ नेताओं की जबान बोल रही हैं. वो भी हमें आजकल खुदाफिज कहना चाहते हैं. अँआज नहीं मुशर्फ साहिब, आप अपना दौरा मुकमाल करके जा रहे हैं, तो हमने सोचा फीखी जबान में आपको रुकसद कर दूँ. जबान तो आपकी बहुत अच्छी है, सौनिया जी. लगता है हिंदी इंग्लिश में बोल रही हैं. बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हमारे हां की फिल्म स्टार मीरा, हिंदी फिल्मों में इंग्लिश काम करती है. ये मैंने बड़ी मुश्किल से मन्नु जी से सीखा. ये कौन मन्नु? मनमोहन जी. वो तो खुद अपनी हिंदी पंजाबी में बोलते हैं. आपकी जबान कैसी है? खुद देख लीजे. अटल जी का सुना हैं. एडभाणि जी का सुना है. उनके बाल बच्चे कैसे है? उनके बाल तो अभी बची नहीं है. आदो बाल कज दूप्चे का रचे हैं? उनके बाल तो ये सोच कर प्यम बनूँग क्पी थैंदी. अच्छा, आप बताइए हमें. हम कैसे महमान नवाज है? देखें, आप तपाई नहीं, मेमान तक ठीक है, नवास का नाम ने लिए वो क्यूँ? क्योंकि मैं शरीफ नहीं रहता फिर अच्छे ये बताईए, आजकल आपके देश में कौन-कौन सुर्खियों में है हमारे देश में आजकल सुर्खियों में शौइब अक्तर है और आप कि यहाँ? जावेद अक्तर एक ही बात है, हमारा वाला खेलता नहीं है, आपका वाला किसी को खेलने नहीं देता है ये बताईए, आपके खिलाडियों ने आई-पियल में अच्छा क्यूं नहीं खेला? उद मैज में जाके देख लो, वो जो चेयर गल्ड डांस कर रही होती है, हमारे वाले तो तरसे में बिचा रहे है अफरीदी तो बहुत चक्के मारता है, वहाँ पे यहाँ क्या हुआ? अफरीदी तो डांस के खिलाफ है, इसलिए उसने यहाँ चक्के नहीं मारे, चक्के मारेगा, वो डांस करेंगी आप ये बताईए, आपके बेटा राहूल कैसा है? अच्छा है, आजकल देश ब्रह्म पे निकला है देश ब्रह्म? नो, देश ब्रह्मन, ब्रह्मन पे निकला है ये बताईए, पॉलिटिक्स आपको पसंद है? पॉलिटिक्स अची चीज है, मगर मैं जन्ता के साथ नहीं अची चीज समझता, इसलिए सिर्फ पॉलिटिशन के साथ पॉलिटिक्स करता हूं हमारे देश में तो पॉलिटिक्स एक खला है, एक आर्थ है हमारे देश में मार्शल लाइक आर्थ है जी नहीं मेरा मतलब है पॉलिटिक्स मार्शल आर्ट है दिशू दिशू तूतर मैं बैठूँगा तो आपको हमारी दोस्ती पसंद है या दुश्मनी दोस्ती अची चीज है दोस्ती अची चीज है तो कि दोस्ती में बंदा अकसर वो काम भी कर जाता है जो दुश्मनी में भी नहीं कर पाता है बहुत सही कह रहे हैं आप मैं आपको दिल से सलाम करती हूं मैं आपको नमस्कार करता हूं परीदा जी कैसी लगी आपको ये परफॉर्माइज जिस आच का हिस्सा सोनिया जी हो वो तो बिलकुल ही जी नहीं पर रहे गा लेकिन आप ये लिए आप दोनो लग रहे हैं बिलकुल जो आप पॉर्ट्रे करने की कोशिच कर रहे हैं लेकिन टेम्पो नहीं बना आक्त का जादा ये आक्ट बहुत माइन ब्लोई हो सकती थी लेकिन उस मकाम पर पहुच नहीं सकी सो इस पार्ट के लिए भी आपको में माक्स देती हूं तो देज आट वाट इस एट गॉइट एट सब्सक्राइब रुग कर्णिजिए गाड़िजिए लेकिन रुक रुक के गाड़ी चल रही थाव लोगों की Overall, I was not unhappy about it, so I will give you nine. Nine points. Thank you, Sucheta. Thank you, Salim. It's time now for our next Jodi. Be-wajah Aasoo bahane vali drama-baas-patni, jiske saath kitna bhi achcha treatment karlo, woh achchha hai mein burai dhund hi nikalti hai. Aur mein aapko bata duon ki yeh orto ki ek baut khas quality hai. Aysi hai ek drama-baas-patni Rajiv suna rahi hai apna dukhra, aapne bachare pati Rajesh ko. A big round of applause for Rajesh and Rajiv. Meryi zindagi ek jua ban kar rhe gai, jis ladki se pyaar kiya tha, woh mere bachche ki bua ban kar rhe gai. Meryi joh maujudha wife hai na, current wife, personal, private wife, dekhne mein toh bum hai, pataka hai, rabchik hai. Aysa moholege londae bolte hai. Acha, mein kuch kae dhu. Sachcha hai yeh hai, ki ek nombor ki kamini, halkat, kaam-chor, ti, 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 aysa ham nahi bol sakti hai, hamari amma kehti hai. Aap socha rai hoon ga, ham kuyo nahi bol sakti hai? Toh uske pichhe ek wajah hai, ha maari awukat, sudesh aur krishna ki tarah hai. Mein sirf yeh kehna chaatah hoon, ki ghaad ghaad ka paani bhi, matlab pila chukki hai, aur yeh glaas paani maanggo, toh taan-dab kerti hai. Sar pe chad ke, iitna ziadha bolti hai, ki zindagi me kabhi kuch aagya, dhu, padi nahi baata hai. Saapal pala raha hoon ki dhersi? Akilye mein ha? Ate nahi, kuch nai, bas hum yeh kareh thai ki, a, तो साड़ी नहीं दिया तुमने सब्सक्राइब करो ना दार्लिंग म्यासि थोड़े करना थोड़ी जाहते लिए करोन्स हम तुम्हारे लिए सरप्राइज लाए हैं सरप्राइज रख दो हमारे अरे तु बात करते हो ठीक है देखो ये साडी देखो कैसी है साडी और ये राहा ये दूई कोड़ी के साडी उठा के लिया इसको काम वाली महरी न पहिने अरे सानी एन तुम जाओगी हम दना टी-वी देख लेए ये देखो ये विसिता सब तरह का प्रॉबलम है हमा बाबू जी से तो कोई प्रॉबलम नहीं है अरे राम रे उनी से तो प्राबलम है, बुढ़े बुढ़िया ने मेरा जीना हराम कर दिया है, राम वो तुमारी अम्मा है ना, एक नंबर की कमीनी है, ऐसा क्या कर दिया अम्मा ने भाई, आज हम तो सुबह सुबह कही रही थी बहू, तुम सिर्फ चाय बना लो, बाकी घर क खाना, पीना, धालू कटका मैं कर लूगी, इतनी काम चोर है वो इसमें क्या दिक्कत है? तुम्हारी भालाई के बारे में सोची है, ना? वरते हैंता हमाः तो कोई परवाई नहीं, इस गरें आरे हैं तुम्हारी परवाई भाई आप क्या हो गया? तुम कहें इसे बात करें तुम तो सुबह काम पे चले जाते हो, रात में आते हो, उस सामने मुच्छलम को सारा दिन गूर गूर के देखता है अरे बाप रे, उसके हिम्मत, हिम्मत की बात मत करो, कल तो घर पे भी आ गिया था अरे बाप रे बाप, पूरा डिनर करके गया है, राजमाचावाला चार, पापण साथ में स्वीट भी खाया था, तुम एसे मेरी परवाई नहीं है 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 डार्लिंग, हम अभी बताते हैं उसको अरे तुम क्या देखोगे, अब वो नाई ड्यूटी पे काम पे चला गया है, तुमको तो मेरी परवाई नहीं है जहां भी होगा, वहीं पकड़ के सूत देंगे, हमारा वादा है अरे तुमको क्या मालम कहा क्या काम करता है, घंटा घर बिस्कूट कमपनी में क्या करता है वो हम वहीं देख के आते हैं इसको बता इनको दह्माई परवाई नहीं है पूरी रात ढूंडे कम वकत कहीं नहीं मिला बिलेगा कैसे तुमको तो परवाई नहीं, तुम रात में उदर गए, तुम्हाई पीछे कमीना इदर आगया रादवरी दृता राजी, आप वो औरत हैं जिस पर अत्याचार होना चाहिए देखते हैं परीदा जी क्या कहती है, परीदा जी अब हम औरतों के, मतलब फेवर में क्या कह सकते हैं, I'm sorry लेकिन यूर सुपर्ब, that's the word for you, सुपर्ब मैं सबस्ता हूँ कि जिस तरह से शो में आप लोग अपना लिंग परिवर्तन कर रहे हैं उस तरह से, पूरी तरह से आप महिला बनके स्थापित हो जाईए कुल मिलाकर बहुत ही मनुरंजग था, I will give you a nine Thank you, sir Nine point Rajini Nigam, कैसी है आप? Rajesh ji, आपने भी बहुत अच्छा किया, लेकिन सपोर्टिं रोल में थे आज आज आप मैं तुम्हारे एक्ट को आप देती हूँ, लेकिन तुम्हारे अगेन वन माक अवन नी फो यू राजी थे पूर्टिंग पर यूर्टिंग थे नेक्स आ रही है रॉटर चितराशी जो जानना चाहती हैं डिरेक्टर रहमान से फिल्म के सीन में हिरोईन के नहाने की वज़ा अब ये सीन क्रियेट करते क्या सीन क्रियेट हुआ ये आप खुदी देख लीजे अलो जी आपने टाइटल रेजिस्टर किया लिखिए अबला नारी और रेड़ी रेजिस्टर है तो ठीक ये लिखिए अबला नारी काम भारी आपने वह नाने का सीन लिखा नहीं सर नहीं सर नहीं लिखा तुम क्या समझते तुम नहीं नहीं लिखूगे तो लोग नहीं छोड़ देंगे और सर ऐसे सीन से बिगड़ते हैं बच्चे बिगड़ते हैं देखो देश को हेल्दी एंटर्टेंटमेंट की जरूरत है है नहाना हेल्द के लिए जरूरी है तुम रोज नहाती हो अफकॉस सर तुम हेल्दी हो तुलिखो अगर हिरोई नहीं नहीं आएगी तो उसके जिसम से बदबू आएगी उसके जिसम से बदबू आएगी तो हीरो उसके पास नहीं जाएगा तो फिल्म ट्राजडी हो जाएगी ना मेरी समधें बात नियाए कि जो उष्पीनस आप इसको डिल्यक्ट कैसे करेंगे अब ऑसे डिल्यक्त पूछू ना देखो हुआ हरोईन पाथरूम में नहाने जा रही है जिसम पर कोई कपड़ा मही तर रही है कि इससे कहा है थेंक तुम क्या बाकी हिससे ड्राइंग रूम में छोड़के आती हो नहीं सर लेको बाकी हिससे भी दिखाई देंगे लेकिन इस वक्त गुटने इंपॉर्टेंट है उसके बाद हिरोईन बाथरूम पे जाती है दर्वाजा खुलता है ठका नल का क्लोजब शा क्यामरा पानी को फालो करता है पानी नल से जा रहा है पानी गटर में गया गटर से नाले में नाले से बड़े नाले में बड़े नाले से दरिया में दरिया से समंदर में उसके बास समंदर से नाले से गटर से लेकर सीधा पानी बाथरूम में आता है हिरोइन नहा चुकी है उसने तॉलिया लपेटा हुआ है फिर हिरोइन के टेहलोगा क्लोसब और तॉलिया फ़र्स पे अचानक जिर जाता है ठकाक और स्क्रीन पराता है इंटर्वल इंटर्वल के बाद सर नहाने का दूसरा सीन नहाने का दूसरा सीन लेकिन वो तो बहुत बाद में है देखो जितने जल्दी नहाने का सीन होता है उतना ही कहानी के लिए अच्छा होता है और हमारे देश में हिरोइन का बातरूम में नहाना किसी फेस्टिवल से कम नहीं होता ह हिरोईन इस अदा से बाथ रूम की तरफ जाती है ऐसा लगता है कि जिन्दगी में पहली बार नहाने जा रही है और वो सींग देखने लाइक होता है कैमरा उसको फॉलो कर रहा है उसके पीछे डिरेक्टर, डिरेक्टर के पीछे कैमरा मेन केमरा मेन के इच लाइट मेन लाइट मेन के पीछे यूनिट, यूनिट के पीछे स्पोर्ट बाई और टेकेट खृटकी से एक आजमी दो आजमी, तीन आजमी साओ, हजार,नाख,तरोड और देखते ही देखते धर्नों, नदियों और जिनों वाला देश एक बातरूम में समा जाता है थाइटा जी तरीदा जी वैसे मीटर का जातक तालुख है यह डेफिनितल औरंज में है क्यूंके नाना, बातरूम, टावर और पताने तक थाइटा ने थाइटा उसके लावा, I thought I'm sorry, but it was a little tedious to put it very mildly I was hugely disappointed शरत जोशी का आपने जो भी किया, that became like sad जोशी शरत जोशी जी के प्लाट पे तो हम यह जो है जिंदगी किया गरते थे एक जमाने में, पर इस वक्त ऐसा लगा जैसे script है ही नही, वीक तो अलग बात है script है ही नही जितराशी, you did a very, very good job this time, and with a very heavy heart, I have to say that it was not, like they said, not to my liking also, and I'm giving you a six, I think generously, I'll give you a six, बहुत हवी heart से मैं आपको छे देंगा six points, thank you Rahman, thank you Chitrashi अब बारी है हमारे आज की आखरी परफॉमंस की सारे पराने अक्टर्स आज भी है इंदमान, उनकी बुरी फैंस आज भी उनसे मिलने को हैं बेकरार तो RJ जुही ने सोचा क्यों ना इन सारे पराने अक्टर्स का इंटर्व्यू लिया जाए और जाना जाए कि आखिर इस चाम का राज क्या है करने आ रहे हैं इस राज का परदा फाश जुही और वी आईपी गुरी वनिंग बहनों और बहनों ये है रेडियो तिर्ची और मैं हूँ अमीना शेयानी और आज हम इस देश की महिलाओं के लिए लेकर आए हैं एक खास प्रोग्राम अभी तो मैं जवान हूँ वही पुरानी दुकान हूँ जी हाँ जहां आप मिल सकते हैं उन कलाकारों से जो अपने जमाने में हसीनाओं के सपनों के राजा हुआ करते थे और उनसे बातचीत कर सकते हमें फोन करके देखे ये सुनते ही काका के लिए फोन आ गया है और ये फोन है हमारे काका जी के लिए और तुब बात कराव नही wydaje म ense조 हống पनीश पसताथ नहीं हो नहीं पुंषपा नहीं पुष्पा नहीं हो नहीं तो तेन महीने से पगार गही दिया है मेरा मोबाइल भी मत करके बैठे लाए मेरा पगार देना सिदे सिदे थैंक यू बरी मच एंड येस यतना दर कॉल और ये है देव सहब के लिए बात कराईए बात कराईए जल्दी बात कराईए हेलो मैं पुष्पा की दादी बोल रही हूं ये तो देव सहाब के लिए ही फोन है अरे देव आनंद तेरे बाल हवा में अभी क्या वैसे ही उडते है इसके बाल तो कब के उड़ चुके है इसके विक के बाल भी सपेथ हो चुके है क्या जवाब बिया है अपने माइं ब्लोइख और अनादी इस ताइम इस वा रर गारम धरम क्या पात है मेरा भी फॉन अगया और मेरा भी फॉन अगया चाहिए लेकिनोर के आज़्भी मेरी देप साने पाब आप मुझे देखा था कि तुम्हारी फेवरे ड्रिंक क्या है? ये भी कोई पूछने वाले बात है, ये तो कुट्टो का खून पीते हैं और अब आ रहा है अगला कॉल, जो है राजेंदर कुमार जी के लिए जी बात करवाईए हलो, अच्छा चलिए आप यही बता दीजे कि आप तो इतने बड़े स्टार थे तो आपका बेटा थोड़ा भी स्टार क्यों नहीं बन पाया? वो मेरे ओपर बिल्कुर नहीं गया उसने दो चार फिल्में क्या मिलगी? उसमें उसने अक्टिंग कर दी, अक्टिंग! हमारा समय समझ दो ओर है इसलिए अगर आप में से कोई कुछ भी कहना था है तो जाने से पहले कह सकते हैं मैं कुछ कहना चाता हूँ मिस मैं कुछ कहना चाता हूँ मेरे साथ तुमने ये तीन बूढ़ों को क्यूं रखा इसने हमें बूढ़ा का ऐसे आज हम छोड़ेंगे नहीं रुग जा कुटे और स्टूडियो में घरम अगड़ी शुरू हो गई है अरे भाई कोई हमें तो मानने दो मेरे अकेले मार रहो हमसे कमें गूसा तो मानने दो मेरे और ये सुनते ही धरम जी ने पास पिया देख सहाप्तोर राजे इस जी के पास और काका जी में शुरू करती रोमेंटिक वाइटेंग अरे धिशुम रे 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 धिशुम तो फरीदा जी इस किट के लिए तो बिलकुल लिए ग्रीन लेकिन जहां तक आपकी वर्सटालिटी है मिमिक डी में तो आपका कोई जवाब ही नहीं और एक्सिलिंट इन दालेकिन लेकिन आई थोट स्कृप लेवल पे जरा काफी जोल था इसा लेकिन मैं को लिए खेलेकिन कोई स्क्ट कॉषिक देख रहा है आँ गविवी अ six points thank you thank you vip thank you juhi thank you thank you saare acts huye khatam and finally it's show time aagya hai wakt ye janne ka ka humari chay come back jodiyo mein se wakonsi chaar jodiyan ja comedy circus mein aage compete karengi aur wakonsi dojo riya hai jo unfortunately aaj is show ko hamesha hamesha ke liye chod kar chali jayengi to chalye kaat gharay mein bulaate hain humari saari come back jodiyo ko can i please have all six come back jodiyo on stage jaisa ki aap jantay hain pichlhe hafte ke aur is hafte ke marks ko jod kar decide kiya jayega ki korn woh dho jodiyan hain joh aaj hume chod kar chalye jayengi dono hafto ke judges scores aur audience marks ke aadhar par woh pehli jodiy jodiy jose safe hain woh jodi hain woh jodi hain rajesh and rajeev aap safe hain please join the safe jodiy zordar taaliyan zordar taaliyan teen safe aur dho unsafe to woh dousari jodi joh aaj safe hain aur joh comedy circus ki race mein aage badehengi woh jodi hain shayantani shayantani and kuldeep please join the other safe jodiy zordar taaliyan kuldeep aur shayantani ke liye bada hi interesting mode hai 50-50 dho jodi hain safe aur dho hain unsafe mein ek baat sari jodiyon ko batana chaoongi ke pichle hafte aur is hafte ke marks ko mila kar aap sab ke bich zyada se zyada dho points ka antar hai it's been a very close fight to dhekna ye hai ke aap charo mein se kaunsi dho jodiyan aaj hain chhod kar chali jayengi juhi vip to aap ki dil ki chahat poori hai aap safe hain please join the other jodiy aap bachy hai sirf tien jodiyan jinn mei se sirf ek safe hain to aap dhekna ye hai ke aap tieno mei se woh kaunsi dho jodiyan hain jis se humare judges aur humare audience ke marks nahi bacha pay aaj ki pehli unsafe jodi hain aaj ki pehli akash dheep and parwes we're so sorry aap hain aaj aap hain alvida kehkar wapis chale jayengi sucheta and salim i request you to please join the other safe jodi aap hain akash and parwes chitraashi and rahman akash dheep or parwes afsos comedy circus ke saad aapka sfar aapka sfar aapka sfar ajiai khatm hota hai akash gianese pehle प्रीज पताईए कि ये दो हफ्तों का आपने जो सफर आगे बढ़ाया है आपके लिए कैसा रहा किसमत की बात है कोई है कोई निये बर हम सब यह है सांसे ले रहे है आगे फिर लेंगे और अच्छी बड़ी-बड़ी सांसे लेंगे आगे बढ़ेंगे मैंने जितना भी सफर गुजारा बहुत जबरदस था ये जिन्दगी को आखरी जंग है नहीं थैंक यूवरी मच एक बार फिर जोरदार तालिया आकाश दीप और परवेश के लिए चितराशी और रह्मान मरजी है मौला कबूल है यहां के बहुत अच्छा लगा एंद थैंक यू वैरी मच जज़िव एंद आल बेस्ट वेश तो एवरी वन जोरदार तालिया चितराशी और रह्मान के लिए थैंक यू थैंक यू और अब बारी है आज के इस एपिसोड के No Confusion Great Combination Moments की मैं आप सब दूसरा सवाल पूछता हूँ चंगेश खां तो लगाना चेंज कर दो गाना चेंज होगा चलो तो तो लड़ाएं चलो तो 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 क्यों ना इस पल को इंजोई करें in a true comedy circus way, तो शकील भाई आए, सब को जलील कीजे. बच्चे फैक के आपको देखती है हमारी यॉरते के अलों को अकल दे, अलों का पता लग जाता आप क्या होने वाले लेकिन देखेंगे ने देखेंगे दो ना, आपको जरा सदमा हो हमारी ओर तने टक्रे मारे दिवार पे, है कुम-कुम को क्या हो गया, कुम-कुम तरी यार यह तो फिर दफना के आजाएं, क्या हो गया, उसकी आदाश चेक कने दो, और यार पहली हो रहते हैं, जहां आपके घर पे कोई जगड़ा होता है, तीन दिन की नोटिस पर वकील बन जाती हैं, पढ़ती भी नहीं और वकील बन जाती हैं, यह कूँ सी वकील है, क्या आपको खौप सपने आते हैं, आपकालत की, आपके घर का जगड़ा, आप अकील बन जाओ, अच्या, मैं अकील हूँ, अरे, मेरा दोस्त बजगिया तू, तूने मू के मैचिंग से तूने टोपी पहने हुई है, तू टोपी छुपा, मू छुपा रहा, फिर भी लग रहा का द biết की असे अदमी जाते हैं, खुण देने के लिए, ये भी खूनET रहता है, इसको भगा दियां वाल, आम खुन लेती है डीजल नहीं लेता है फी अंशMER आजह आगलाया राकात हो यह है लिप ड्रेस, रसाङ कहतो अ काट थी किया, इसका क्या ड्रेस है एक जोले लेती ही, निचे आजाती है लगाती है पहन के आजाती है जोर्दार दालिया शाले शाकिल के लिए जाये ना हम जाये न हो गया आपका तो खड़ा हो चलो खतम करो नहीं चलो जल्दी करो मुन्ना रहो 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 क्या हो for more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos you